प्रिय ज्योतिष प्रेमियों, ओम नमः शिवाय। और ये ओम नमः शिवाय मंत्र विशेष तौर पे आपके लिए काम आने वाला है अभी डेढ़ वर्षों तक। क्यों? क्योंकि आपकी मिथुन राशि है और मिथुन राशि से अष्टम शनि देव गोचर कर रहे हैं, जिसे कहते हैं अष्टम स्थानस्थ ढैया। और यद्यपि शनि की ये अपनी राशि है, फिर भी लग्न से अष्टम और राशि से अष्टम, तो इस कारण से शनि को यहाँ का फल करना है, यहाँ से तीसरी दृष्टि यहाँ का फल करना है, यहाँ से सातवीं दृष्टि यहाँ का फल करना है और यहाँ से दसवीं दृष्टि यहाँ का विशेष फल करना है। साथ ही में शनि देव के साथ गुरु को रहना है यहीं पे, जो गुरु का नीच भंग हुआ है, पर अष्टम स्थान में कोई भी नीच भंग राजयोग वगैरह नहीं बनता, विपरीत राजयोग बनता है पर शनि से बनेगा, गुरु का नहीं। हाँ, गुरु है तो शनि में कुछ सुविधा निश्चित तौर पे बढ़ेगी, ये और बात है। अब देखेंगे कि ये जो राशिफल हमारी है ये 17 फरवरी अर्थात आज वीडियो बन रही है, तो आज से लेकर के और 14 मार्च तक प्रभावी होगी, जब तक सूर्य देव कुंभ राशि में ही गोचर करते रहेंगे। अर्थात ये मासिक राशिफल है, 2-3 दिन लेट हुआ व्यस्तता के कारण, क्षमा करेंगे। आइए देखते हैं अन्य ग्रहों की क्या स्थितियां हैं। और यदि चैनल पर पहली बार आए हो, नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी वीडियो की प्लेलिस्ट है, वहां से भी आप देख के लाभ उठा सकते हैं। और ऊपर आई बटन होगा, उसको भी क्लिक करेंगे तो वहां भी प्लेलिस्ट मिलेगी और हमारी वीडियो की जो लिस्टें हैं उसमें से अपनी मनपसंद वीडियो देख करके और लाभ उठा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक भी कर देंगे, प्रोत्साहन मिलता है। तो ये मिथुन राशि है, वायु तत्वीय राशि है, इसके स्वामी बनते हैं बुधदेव। और बुधदेव, हाँ ये एक बात और बता दें कि यह जो राशिफल है, या तो आपका मिथुन लग्न है तो आपके लिए है, या आपकी जन्म राशि मिथुन राशि है तो आपके लिए है, और यदि दोनों नहीं पता है तो नाम राशि से देख सकते हैं, जो कार्य व्यापार आदि में विशेष रूप से प्रभावी होती है। अब सारे ग्रहों की स्थिति हम देखेंगे। आज चंद्रमा यहाँ पे है, एकादश चंद्रमा का गोचर अच्छा है तो यहाँ से लेके 2-2.5 दिन तक अच्छा रहने वाला है, लेकिन चंद्रमा जब यहाँ आ जाएंगे तो अति विशेष सावधान रहना होगा। मंगलदेव 21 तारीख को, 22 तारीख को यहाँ से यहाँ चले जाएंगे, अर्थात लगभग लगभग मंगलदेव पूरे माह द्वादश ही रहेंगे, फल वहीं का करेंगे। और 21 तारीख को शुक्र भी कुंभ में चले जाएंगे, इसलिए हमने पहले से ही शुक्र को कुंभ में लिखा हुआ है, क्योंकि 21 कोई बहुत दिन नहीं है। तो लगभग लगभग पूरे माह शुक्र यहीं पे रहने वाले हैं। बुध लगभग पूरे माह अष्टम में ही रहने वाले हैं। 10 मार्च को ये जाएंगे यहाँ से कुंभ में, तब तक बुध देव यहीं हैं। गोचर शुभ जो कहा जाएगा तो राशि से शुभ गोचर केतु का हो गया और बुध का हो गया, शुक्र का हो गया, चंद्रमा का हो गया, और मंगल भी इक्कीस तारीख तक शुभ रहने वाले हैं। तो आज हमारी सत्रह तारीख है, इन तीन चार दिनों में बहुत आपको अष्टम स्थान ढैया से राहत मिली हुई है। कुछ अच्छे कार्य करना चाहते हैं तो इधर ही कर सकते हैं। इसके बाद भी मंगल का गोचर भी बुरा हो जाएगा, चंद्रमा का भी गोचर, यहाँ चंद्रमा उच्च रहते हुए भी पीड़ित रहेंगे राहु केतु के अक्ष में आकर के, इसलिए अच्छा नहीं होगा। और सूर्यदेव पूरे माह यही रहने वाले। सर्वप्रथम हम देखते हैं आपके मन की क्या स्थिति है, क्योंकि मन से ही वर्तमान है और मन ही स्वस्थ है तो भी शरीर स्वस्थ है, और यदि स्वस्थ शरीर है तो मन स्वस्थ है। परंतु मन तो अभी यहाँ से डमाडोल रहना ही है, तो इसलिए मन को शांत करने के लिए शिव जी की उपासना करते रहनी है, मोती भूल के भी धारण नहीं करना है। दूसरा देखते हैं कि ये ये लग्न का और ये दोनों भावों का स्वामी बुध होकर के अष्टम है, तो इस भाव की तो अर्थात भूमि भवन माता वाहन से संबंधित कोई विशेष परेशानी नहीं होनी है। नया भूमि लेना चाहते हैं, नया वाहन लेना चाहते हैं तो यदि प्रयास करेंगे तो सफलता मिल सकती है। लग्न के संबंध में यूँ कहेंगे कि लग्न यहाँ पे बुध है, अब राशि से तो उत्तम गोचर है, तो विद्वानों ने उत्तम कहा है तो निश्चित तौर पे उत्तम ही फल प्राप्त होगा। और लग्न से यहाँ यहाँ अष्टक वर्ग में इसकी क्या स्थिति है उसको देख लेंगे कि यहाँ पे अष्टक वर्ग में बुध को पाँच से अधिक अंक मिले हुए हैं, चार से भी अधिक अंक मिले हैं, तो वो जो उत्तम फल है वो और अधिक हो जाएगा और यहाँ से ये सुख देगा और संतान प्राप्ति में भी सहयोग करेगा। अर्थात यहाँ से शुक्र यहाँ अस्त होते हुए भी, चूंकि शुक्र का गोचर शुभ है तो संतान हेतु यदि प्रयासरत हैं तो यहाँ से संतान प्राप्ति के उत्तम अवसर अभी दिख रहे हैं। कुछ दिनों बाद जब यहाँ से शुक्र अस्त है ही तो थोड़ी सी योग मतलब कमी आएगी, गुरु भी यहाँ पीड़ित चलेंगे और जो है शुक्र भी अस्त हो जाएंगे। तो नए तौर पे यदि संतान प्राप्ति के इच्छुक हों तो थोड़ा सा बहुत अच्छा समय नहीं है। जब बहुत अच्छा होता नहीं है तो बोलने में भी लड़खड़ाहट होती है। इसीलिए मैं मिथुन राशि की ये पहली वीडियो बना रहा हूँ और कुंभ की पिछले माह एक बनाया था। एक तो श्रीमती जी मिथुन राशि की आज है नहीं, बाहर हैं, इसीलिए मौका पाया हूँ तो मिथुन राशि की बना रहा हूँ। तो और देखिए क्या क्या हो सकता है। यहाँ से पिता से मतभेद हो सकता है, यात्राएं हो सकती हैं, धन की हानि हो सकती है। सूर्यदेव कराने के लिए तैयार रहेंगे। धन शुक्र देने के लिए कोशिश बराबर प्रयासरत हैं और बुध भी धन देंगे। राहु यहाँ से खर्च कराने के लिए तैयार हैं और जब मंगल यहाँ पे आ जाएंगे तो खर्च की मात्रा और अधिक बढ़ जाएगी और आय में भी कुछ कमी हो जाएगी। तो क्या जिनकी सरकारी नौकरी है, नियमित आय जिनकी बनी है उनकी तो कम नहीं होनी है, वो तो रहेगी, तो खर्चे बहुत अधिक बढ़ जाएंगे।
और खर्चे हॉस्पिटल आदि पे भी हो सकते हैं, कोर्ट केस कचहरी में भी हो सकते हैं, और वो सब नहीं है तो शॉपिंग में भी हो सकते हैं। और भूमि भवन वाहन यदि खरीदने जा रहे हैं तो वहाँ भी काफ़ी अधिक व्यय हो सकता है। माता की बीमारी पे भी खर्च हो सकते हैं। और वो नहीं, यदि पुरुष जातक हैं तो या महिला जातक हैं तो साथी बीमार हो सकता है, अथवा यात्रा कर रहे हैं तो उन यात्राओं पे खर्च हो सकते हैं। और यात्राओं में इधर कोई विशेष सुख की प्राप्ति भी नहीं होने वाली है। और विवाह के लिए यदि आप प्रयास कर रहे हैं तो कैसा रहेगा? तो यदि पुरुष जातक हैं तो भी विवाह के लिए दिक्कत है, शुक्रस्थ हो जाएंगे, जल्दी शादी तय नहीं होगा। और यदि महिला जातक हैं अर्थात लड़की हैं तो भी विवाह के लिए परेशानी बनी हुई है। स्वतंत्र कुंडली के तौर पे देखेंगे तो ये यहाँ से मंगल की यहाँ पे दृष्टि है, ये भी ठीक नहीं है, भावे से यहाँ जा कर के फंसा हुआ है, अष्टम में जा कर के। निश्चित तौर पे यहाँ से गुरु को दिग्बल मिलता है तो यहाँ काफ़ी बलहीन अवस्था में। षडबल में देखेंगे तो इस समय सारे नौ ग्रहों में सबसे बलहीन स्थिति में गुरु ही हैं। अब धीरे धीरे सुधार हो रहा है क्योंकि वो शनि से दूर जा रहे हैं, तो भी अभी सावधान रहना है। तो विवाह के लिए भी कोई बहुत अच्छा समय नहीं है। गुरु यहाँ से धन नाश कराने के लिए भी तत्पर हैं, खर्च करा, और वो धन नाश कैसे हो सकता है तो माता की बीमारी पे जा सकता है, भूमि भवन वाहन पे जा सकता है, या कोर्ट केस कचहरी में खर्च हो सकता है। और संचित धन है वो भी जो है नाश के योग बने हुए हैं, इसीलिए सावधान रहना है। और सावधान कौन करेगा? आपका लग्नेश बुध। तो यदि बाई बर्थ कुंडली में बुध अच्छा है तो एक पन्ना धारण करें, पन्ना का उपरत्न मरगज है उसे धारण करें, पेरीडाट है उसे धारण करें, हरी तुरमुली है उसे धारण करें। और यदि बुध अच्छी स्थिति में नहीं है तो बुध के बीज मंत्रों का जाप करने से लाभ होगा। ओम ब्राम ह्रीम ब्रौम स बुद्धाय नमः या ओम बुम बुद्धाय नमः। गणेश जी की मूर्ति के ऊपर ओम गंग गणपतये नमः कह के दुर्वा चढ़ाएंगे तो उससे बुध को भी जो है बल मिलेगा और साथ में ही गणेश जी की कृपा प्राप्त होगी। राहु केतु के अनिष्टों का भी जो है समन होगा, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। लक्ष्मी जी की उपासना इधर करते रहेंगे तो वो भी काफ़ी लाभ होगा। आपका पंचमेश और द्वादशेश दोनों शुक्र अस्त चल रहे हैं, इसीलिए शॉपिंग आदि से भी सावधान रहना है और संतान आदि के स्वास्थ्य को लेकर के भी सावधान रहना। बहुत बड़ा निवेश करना चाहते हैं, शेयर मार्केट आदि में निवेश करना चाहते हैं तो नहीं करेंगे, समय अनुकूल नहीं है, वो धन डूब सकता है, वहाँ पे हानि हो, हो सक, हो सकती है। और पराक्रम इधर आपका बहुत अच्छा रहेगा और भाई बहनों से अच्छा सहयोग चाहते हैं तो वो प्राप्त हो सकता है। भाई बहनों से अच्छी बनेगी, भाई बहनों के ऊपर भी आपका धन खर्च हो सकता है।
और नौकरी के संबंध में प्रयासरत हैं तो स्थिति बहुत सुखद नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ दशमेश और ये दो केंद्रों का स्वामी होकर के गुरु बलहीन स्थिति में है, तो रोजगार के भी बहुत अच्छे अवसर नहीं है। मंगल यहाँ से यहाँ पर भी देख रहे हैं तो अपने भाव को देख रहे हैं, पर राहु केतु की स्थिति है तो बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। बहुत संघर्ष करेंगे तो ही सफलता प्राप्त होगी और उपासना विशेष तौर पे इसमें सहयोगी साबित होगी। ये स्थितियां रहीं और इसे सतर्क रहेंगे तो विशेष लाभ प्राप्त होता रहेगा। और चंद्रमा जब जब यहाँ है तो अच्छा है, यहाँ करके भी और बिगड़ जाएंगे, मानसिक स्थिति और बिगड़ने वाली है, क्योंकि साढ़े साती और चंद्रमा का द्वादश जाना, राहु केतु के अक्ष में जाना, मन अति अशांत हो जाएगा। पुनः चंद्रमा यहाँ निकल के राशि में ही आएंगे तो उस समय सब सुख प्राप्त होगा, मन शांत होगा और प्रसन्नतादायक स्थिति बनेगी, कुछ अच्छे कार्य भी वहाँ पर होंगे। यहाँ से चंद्रमा अपनी राशि में आएंगे तो धन के संबंध में कुछ अच्छा स्थिति बनेगा। चंद्रमा पुनः यहाँ आएंगे, शुभ गोचर होगा, यहाँ से भी कुछ आपको राहत मिलेगी और मन भी मजबूत होगा। उस समय थोड़ा सा कार्य करेंगे तो अच्छा लाभ प्राप्त होगा। चंद्रमा यहाँ आ जाएंगे तो भय उत्पन्न होगा। पुनः चंद्रमा जब यहाँ आ जाएंगे तो भी मन में क्षोभ आदि होगा। यहाँ आएंगे तो रोग आदि जो इधर थोड़ा बहुत बने रहेंगे और समाप्त करने की कोशिश वो चंद्रमा करेंगे, पर मन अशांत हो जाएगा क्योंकि राहु केतु के अक्ष में पुनः फंसेंगे। यहाँ आएंगे तो भी सुखदायक और प्रसन्नतादायक स्थिति बनेगी। तो इस तरह से।